नमस्कार, मैं हूं विजय मांडगे और चंबल की चुनौती में आज बात करने जा रहे हैं सुमावली विधानसभा सीट की। मुरैना जिले की वो सीट जहां पर मुकाबला हर चुनाव में रोमांचक होता है, जीत हार का फैसला बेहद कम अंतर से होता है। एक पुरानी कहावत है, जिसकी लाठी उसकी भैंस, और सुमावली में ये कहावत चलती है कि जिसकी जाति उसकी सीट, यानी जातिगत समीकरण हावी रहते हैं। इस बार ऐदल सिंह कंसाना बीजेपी के टिकट पर चुनावी मैदान में है, अजब सिंह कुशवाहा कांग्रेस के टिकट पर चुनावी मैदान में है। दोनों पिछली बार अलग अलग पार्टियों से चुनावी मैदान में थे, यानी पार्टियां बदल दी गई है, चेहरे वही हैं। जनता की कितनी समस्याएं हैं, परेशानी है, मुद्दे हैं, सियासी समीकरण क्या है, तमाम सारे सवाल हैं। शुरू करते हैं सुमावली विधानसभा सीट की पड़ताल। सुमावली विधानसभा सीट की बात करें तो यहाँ पर मुकाबला उन दो प्रत्याशियों के बीच में है जो पिछली बार 2018 में भी आमने सामने थे, बस उन्होंने पार्टियां बदल ली हैं। यानी ऐदल सिंह कंसाना जो इस समय बीजेपी के टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं, पिछली बार कांग्रेस से विधायक चुने गए थे, इस्तीफा दिया और उपचुनाव हो रहा है। दूसरी तरफ बीजेपी के अजब सिंह कुशवाहा से उनका 2018 में मुकाबला था। अब अजब सिंह कुशवाहा कांग्रेस में है और वो कांग्रेस के टिकट पर चुनाव लड़ रहे हैं। बीएसपी का यहाँ पर ऐसा कोई जनाधार नज़र नहीं आता। राहुल डंडोतिया यहाँ से चुनावी मैदान में, हालांकि बीएसपी इस सीट से एक बार जीत चुकी है। तो ये मुकाबला है और इन प्रत्याशियों के बीच में मुकाबला है। इनके क्या स्ट्रेंथ है, वीकनेस है, मेरे साथ उमेश है, उनसे बात करते हैं।
ऐदल सिंह की बात की जाए तो जो ऐदल सिंह है वो ज़मीनी नेता हैं और जो अपने समाज में खासा प्रभाव रखते हैं। यहाँ गुर्जर वोट लगभग 50,000 के आसपास वोट है, जिससे हर बार वो एक बार छोड़कर दूसरी बार वो चुनाव जीते हैं। और यह सुमावली की विशेषता है कि एक बार जो चुनाव जीत जाता है वो दूसरी बार जीत हासिल नहीं कर पाता है। तो समझना यही होगा कि जो ऐदल सिंह कंसाना है कांग्रेस से बीजेपी में गए हैं, तो कहीं ना कहीं जनता में उनके लिए थोड़ा सा विरोध भी है। ये तो उनकी कमजोरी है। और अगर उनकी मजबूती देखी जाए तो ये जनता से जुड़े हुए नेता हैं और जो इनके समाज में इनका खासा प्रभाव है और ये हर व्यक्ति की अपने यहाँ जो भी जिनकी समस्या लेकर आता है उनकी सुनवाई करते हैं। वहीं अगर अजब सिंह की बात की जाए तो अजब सिंह बीजेपी से कांग्रेस में शामिल हुए हैं और इससे पहले भी कई बार वो दल बदल कर चुके हैं। और सबसे उनकी कमजोरी यही है कि उनको भारी प्रत्याशी माना जा रहा है यहाँ पर सुमावली विधानसभा में, क्योंकि वो यहाँ सुमावली विधानसभा में नहीं रहते, ग्वालियर से आते हैं, इसीलिए उनको भारी माना है। और जो उनके साथ जो कांग्रेस के और भी दावेदारी जिन्होंने की थी वो भी उनसे खासे नाराज़ हैं, तो उनका विरोध भी है। और जिस तरह से उनकी मजबूताई देखी जाए तो कुशवाहा समाज के जो वोट हैं वो 50 से 55 हज़ार हैं, जिससे वो काफ़ी मजबूत स्थिति में रहते हैं हर बार और चुनाव में दूसरे नंबर पर रहते हैं।
चूँकि सुमावली विधानसभा क्षेत्र में खेचू का मतलब होता है हैंडपम्प और शस्त्र लाइसेंस, ये दो बड़े महत्वपूर्ण आम लोगों के लिए चीज़ें होती हैं और इसके लिए हर जनप्रतिनिधि कोशिश करता है। मतदाताओं की बात करें तो 2,36,000 मतदाता हैं, 1,30,000 पुरुष हैं, 1,05,000 महिला वोटर्स हैं। और जहां तक समीकरण की बात करें, पार्टी के लिहाज से देखें तो 2018 में ऐदल सिंह कंसाना यहां से जीते थे। वो इससे पहले 2008 में कांग्रेस से और 1998 और 93 में बीएसपी के टिकट पर चुनाव जीत चुके हैं। सत्यपाल सिंह सिकरवार 2013 में यहाँ से बीजेपी के विधायक चुने गए थे। 2003 और 1990 में गिरिराज सिंह, जो सत्यपाल सिंह के पिता हैं, वो यहाँ से विधायक चुने गए थे। तो कांग्रेस और बीजेपी तीन तीन बार यहाँ से चुनाव जीत चुकी है, बीएसपी ने भी दो बार चुनाव जीता है। तो ये हुआ समीकरण। लेकिन मतदाता क्या सोचते हैं, यहाँ के मुद्दे क्या हैं, ये तमाम बातें हैं जिन्हें समझने की कोशिश करते हैं। तो इस समय हम जब सुमावली विधानसभा सीट के गांव में घूम रहे हैं और ये बागचीनी का रास्ता है, ये चौराहा है और पूरा मार्केट है। यहाँ से कुछ लोग हैं, उनसे बात करते हैं कि इस बार भी चुनाव हो रहा है। चेहरे तो वही हैं, पार्टियां बदल गई हैं।
बिल्कुल
तो फिर
कांग्रेस की यहाँ वोट डालेंगे, न कि हमको ऐसी सरकार चाहिए टिकाऊ, न कि बिकाऊ। जैसे 35 करोड़ रुपए लेकर के ऐदल सिंह आए हैं, वो सभी जनता के क्षेत्र के लाए हैं।
अच्छा, लेकिन यहाँ बागचीनी में कुछ बदलाव हुआ? इतने साल से आप लोग वोटिंग कर रहे हैं, जनप्रतिनिधि चुनते हैं, कुछ बदलाव देखा आप यहाँ के हो, किसी और गांव के होंगे?
कोई बदलाव नहीं हुआ है, जैसा है वैसा ही चल रहा है, कोई ऐसा विकास नहीं हुआ है।
मिले यहाँ हैंडपम्प लगाने की बहुत वो है कि हैंडपम्प लगाओ और वोट ले जाओ, ऐसा है क्या?
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है सर, ऐसा अपनी इच्छा से लगवा रहे हैं वे लोग, विधायक साहब अपनी इच्छा से लगा रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है कि नहीं कि।
जातिगत आधार पर वोटिंग होती है कि विकास मुद्दे?
जाति पाति का कोई मतलब नहीं।
नहीं है, ऐसा नहीं है यहाँ पे।
जाति के बाद विकास के द्वारा होता है।
फिर
विकास हो ही नहीं रहा है 15 साल से, विकास कोई भी विकास नहीं हुआ है इसमें।
कुछ भी नहीं हुआ है, दो दो तीन तीन बार सब चुन के चले जाते हैं।
सब 15 साल से देख रहे हैं, सबसे ज़्यादा बेरोजगारी चल रही है।
विकास तो कोई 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 MLA बन जाए, 15 साल से हमने हमारी नज़र में कोई किसी ने विकास किया नहीं है।
रोड वोड तो ठीक है, ये
रोड वोड सही है, लाइट भी हमारे यहाँ पे लाइट भी व्यवस्था भी नहीं है।
कौन सा गांव है?
यही अड़वासी, यही नहर पे, मतलब हमारे यहाँ इतने कनेक्शन हो चुके हैं गाँव में, कई जगह पे हो गए हैं, 5 घर बने हैं, 6 घर बने हैं हमारे यहाँ पे। उनके यहाँ पे अभी तार तार लग नहीं डला है, कोई कनेक्शन नहीं है, और हर महीने बिल आता है। क्या विकास हुआ है?
जनता के वोट की कोई वैल्यूएशन नहीं छोड़ी। ये तो ले जाके अभी कांग्रेस बीजेपी में शामिल हुए हैं, कल ये दूसरी भी पार्टी में जा सकते हैं। पहले राजस्थान में 5 साल बीजेपी रहती है, 5 साल कांग्रेस रहती है। यही विचार यहाँ की जनता ने अपनाया कि 5 साल हम कांग्रेस को लाएंगे, 5 साल बीजेपी को लाएंगे, फिर भी विकास नहीं हो रहा है।
कुछ नया लग रहा है इस बार चुनाव की? वही पुराना है?
हाँ, नया है।
कैसे नया है? पुराने तो चेहरे हैं सब दोनों ही।
नहीं, पुराने चेहरे तो हैं, पर इस बार पलटा होगा, निश्चित है।
पलटे की वजह
पलटा ही वजह है, कांग्रेस आई।
नहीं तो पिछली बार भी तो कांग्रेस ही आई थी।
नहीं आई थी तो ये जो गए हैं नहीं बिक के नहीं 35 करोड़ में।
नहीं तो ये कांग्रेस बोल रही है, आप लोगों को इसका क्यों ऐसा लग रहा है कि
गए ही इसलिए हैं, क्यों जाते? इन पे तो पद था, विधायक क्यों थे ये? जनता ने बनाए इनको, जनता को धोखा देके क्यों गए ये?
वो तो बोल रहे हैं ना विकास काम नहीं हो रहे थे।
नहीं, विकास काम क्यों नहीं हो रहा है? विकास करा दे आप, जनता ने चुन के भेजिए, फिर क्यों विकास कराएंगे वे? क्यों नहीं कराया विकास?
उनको पैसा ही नहीं मिल रहा था। वो
क्यों नहीं मिल रहा था? उनकी सरकार थी, पैसा क्यों नहीं मिल रहा था?
सरकार ही तो नहीं दे रही थी।
नहीं, सरकार दे रही थी।
वो बोल रहे थे कि वो सिंधिया जी के क्षेत्र में कोई विकास ही नहीं हो रहा।
वो झूठ बोल रहे थे, उनको सरकार गिरानी थी, किसान का कर्जा माफ हो रहा था, वो उन्होंने दिया।
हाँ है गई है अब लगभग सकने के कहाँ यार दोनों 11 महीना सरकार चली है, 11 महीना में का कर लेगी सरकार।
भैया भैया कर्जा माफ मैं भाव है होते जा रहे हो तुम तो।
जॉब वैसे मिलती है क्या यहाँ पे जॉब, रोजगार
अरे जॉब की बहुत दिक्कत है।
है ना?
हाँ, बहुत ज़्यादा जॉब है ही नहीं है, एक मान के चलो ये।
तुमको भी बहुत मेहनत करनी पड़ी।
अरे बहुत मेहनत करनी पड़ी है, कंपटीशन, पढ़ाई करनी पड़ी, सब कुछ करना पड़ा है, तभी आगे जॉब मिली है।
पढ़ाई यहीं से हुई?
हाँ, प्रॉपर मुरैना।
मुरैना से।
हम्म।
लेकिन जॉब की दिक्कत है यहाँ, बेरोजगारी है।
हाँ, बेरोजगारी तो है, बहुत है यहाँ।
क्या वोट डालते हो क्या?
वोट क्यों नहीं डालेंगे, वोट डालना जरूरी है।
तो क्या सोचते हो यहाँ जाति है क्या, जाति का दान?
जातिवाद सब कुछ है, पर अपन तो ये देखते हैं कार्य जो कर रहा है, जो काम अच्छा करता है उसी को वोट डालते हैं, सीधी बात ये है। जो करेगा उसको वोट डालेंगे। जातिवाद है कुछ ऐसा कुछ नहीं है यहाँ पे।
क्योंकि हर साल सरकार बदलती है, हर साल नेता नया आता है, कोई ऐसे लग के तो रहता ही नहीं है। काम कर रहा है तो हर साल वही बनेगा और नहीं करेगा तो काम चेंज होगा, और कुछ नहीं है उसमें।
बताओ क्या नाम लिखते हो?
इलियास खान, इलियास खान, खान भाई नहीं खान।
इलियास भाई खान। तो इलियास खान साहब ये बताओ कि सुमावली में रहते रहते कितने साल हो गए?
जिंदगी गुजर गई हमारी तो, पुरखों की गुजर गई, बाप की गुजर गई, दादा की गुजर गई, हमारी गुजर गई।
जिंदगी गुजर गई, जिंदगी गुजर गई तो कुछ बदल गया सुमावली?
अरे क्या मजा आ रहे हैं।
हैं?
पुल बैठ गया व्यापी, सड़क बन नहीं व्यापी, बहुत अच्छा काम हो रहा है भाई ये तो।
बहुत अच्छा हो रहा है। और बाकी कुछ?
नहीं नहीं, हमें कोई परेशानी अच्छी।
अब अच्छा, फिर चुनाव हो रहा है।
हाँ फिर भैया देंगे हम तो।
अच्छा,
भी कर रहे हो काम, असली काम करवाना मैं जो क्या सड़क डल रही है।
मतलब जो काम करता है उसको वोट मिलता है कि जिसकी जाति होती है उसको वोट मिलता है?
नहीं कुछ जाति पाती नहीं काम वाले की, काम वाले देते अपन तो।
अच्छा, ये हंस रहे हैं ये
वो वैसी गोली वाले की गोली आके आ रहे थे वहाँ।
क्यों? जाति पे चुनाव होता है कि काम पे होता है?
काम पे होता है, जाति पे नहीं होता।
तुम हंस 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 के क्यों बोल रहे हैं?
हंसी तो आ रही है वैसे।
अच्छा, <laughs> सारे लोग हंस रहे हैं क्यों दादा? जाति पे होए कि चुनाव काम पे होए?
काम पे होता है चुनाव तो।
अच्छा, हाँ, तो जिसकी जाति होती है उसको कोई मतलब नहीं ना, जो काम करता है वही।
हाँ, वो काम करेगा उसी का, जात से क्या मतलब लेना देना, वो तो काम करेगा वही है।
होना भी नहीं चाहिए जात से तो मतलब, है ना। तो काम हुआ कि नहीं दादा?
मैं तो मुरैना रहता हूँ भैया, पता नहीं।
अच्छा, मुरैना रहते हैं। सुमावली का कौन है? आप हो ना, आपकी तो दुकान ही है। काम हुआ है कि नहीं?
किसके?
अरे आपकी विधानसभा में
विधानसभा में काम हुआ, कम हुआ है।
कम हुआ है?
हाँ।
क्या क्या कम हुआ है?
हाँ, रोड वोड मतलब।
अच्छा तो बन रहा है रोड सीमेंट का, देखो।
हाँ।
फिर
देखो धीरे धीरे काम चलेगा ये तो मतलब।
धीरे धीरे चल रहा है।
हाँ।
तो अभी तो जो है पुराने ही चेहरे हैं, बस पार्टियां बदल गई, तो ऐसे कुछ नया लग रहा है कि चुनाव के पुराना ही लग रहा है?
नहीं मतलब देखो मतलब सरकार बदलती रहती है, वो सब काम सही करती रहती है, एक ही सरकार रहती है तो काम ढंग से नहीं होते हैं, सुनता नहीं है।
हाँ।
देखो एक तरफा चलता है फिर।
आप ही मेरे को मास्क लगा नजर आ रहे हो यहाँ पे, बाकी कोई नहीं लगाता मास्क।
मास्क का तो देखो नियम चल रहे हैं अभी,
हाँ, तो लगाना चाहिए ना मास्क।
लगाना चाहिए।
बिल्कुल लगाना चाहिए। चलो ठीक है, ये जाति पे नहीं होता चुनाव?
नहीं सर, वो काम कराता है उसके आधार पर चुनाव होता है।
अच्छा, तो मेरे को ये किसने गलत खबर दी कि भैया जाति पर ही चुनाव होता है यहाँ?
अरे नहीं सर, जो विकास करेगा उसको ही तो जनता वोट देगी, जो विकास नहीं करेगा उसको वोट क्यों देगी?
अच्छा ऐसा है।
हाँ सर।
तो विकास हो रहा है?
अभी विकास तो कुछ नहीं हुआ सर।
अरे रोड तो बन रही, सीमेंट की है।
अभी तो वही पहले से टेंडर हुआ था इसका, तो अभी ये चुनाव हुआ सबसे कोई काम नहीं हुआ है।
अच्छा,
हाँ।
तो इस बार तो चेहरे वही है पुराना 2018 में।
अरे सर चेहरे तो वही है, लेकिन पैसे उसके लेके सरकार मतलब गिरा दी तो क्या है, उन्होंने तो सरकार बेच दी, जनता को बेचा है ना, पैसे उन्होंने लिए, जनता ने थोड़ी लिया है, इसलिए वो उसमें चले गए, उसमें आ गए, अदला बदली उधर आ गए।
हाँ, और ये इधर थे वो इधर आ गए, तो क्या नया क्या है? कुछ भी नहीं है।
नया तो कुछ नहीं सर, जब वही लोग हैं वही विधायक हैं, क्या है नया अभी कुछ नहीं।
हाँ,
सरकार कांग्रेस की बनी थी 15 साल बाद, वो गिरा दी विधायकों ने।
तो अब मतलब जो है पार्टी देखेंगे कि वही पुराने चेहरे देखेंगे?
नहीं सर, पार्टी देखेंगे।
पार्टी देखेंगे, ये बात की आप।
हाँ सर।
पार्टी देखोगे, वोट डालते हो कि नहीं ये बताओ? क्यों, कितनी उम्र है?
ना ही ना भाई वोट 17 साल।
अरे एक साल बाद डालोगे हैं? पार्टी देखते हैं कि चेहरे देखते हैं?
पार्टी देखते हैं साहब।
पार्टी देखते हैं।
हाँ,
पिछली बार भी पार्टी देखी थी, अब भी पार्टी देखोगे?
अब भी पार्टी देखेंगे।
यार कोई सुविधा नहीं मिल रही है, पानी नहीं मिल रहा है, लाइट नहीं है, बिजली नहीं है, हमारे यहाँ रोड नहीं है बिल्कुल, कंटीन में कूद कूद के जा रहे हैं।
पिछली बार भी तो कांग्रेस को ही डाला था,
हाँ, पिछली बार डाला तो अभी काम तो कुछ करो ना हमारे साथ में, हमारे साथ काम करते तो हम देते।
तो अब वो बीजेपी में आ गए तो बोल रहे हैं कि करेंगे काम।
हाँ, करेंगे काम, करेंगे कैसे काम करेंगे, कर देंगे।
है
पता ना करेंगे नहीं करेंगे, दिक्कत का सुना है ही।
यहाँ क्या दिक्कत है, क्या है? वो तो बोल रहे हैं ना पानी नहीं, बिजली नहीं।
अब इनके गांव में नहीं है तेरा, तो चौराहे पे रहते हैं, तो रोड हुआ तो पानी हुआ तो है।
आपके गांव में? अच्छा, सब है यहाँ पर।
<laughs> या तो हम तो चौराहे पे रहते हैं नहीं, बिनके गांव में ना आते, वे गांव में परेशान है रोड आप वास्तव में ही ना भैया आज उन्होंने की।
आज उन्होंने अभी कितनी साल, 15-16 साल है गई जीते, 15-16 साल बीत गई पर कोई साधन बना दी सहूलियत न कोई विकास करो।
हाँ।
और इस समय मेरे साथ है सुमावली विधानसभा सीट से कांग्रेस के उम्मीदवार अजब सिंह कुशवाहा साहब। कुशवाहा साहब, इस बार 2018 में पार्टियां दूसरी थी, चेहरे वही थे, अभी भी चेहरे वही हैं, पार्टियां बदल गई हैं।
माननीय आदरणीय, इसमें अंतर है। अब जैसे मैं भी बदल के आया हूँ, बीजेपी से कांग्रेस में आया हूँ, और कांग्रेस के जो यहाँ से प्रतिनिधि चुना था जनता ने, वो बीजेपी में गया है। तो वो मैं जो यहाँ 15 साल से संघर्ष कर रहा हूँ एक उस पद के लिए जिस पद में उन्होंने इस्तीफा दिया है, तो मेरा बदलना तो मजबूरी हो गई, क्योंकि उन्होंने बीजेपी से मैं चुनाव लड़ा था पिछला, और बीजेपी का टिकट और बीजेपी उन्होंने ले ली, तो मेरी मजबूरी बन गई कि मुझे कांग्रेस माननीय Kamalnath जी का दामन थामना पड़ा और मुझे माननीय Kamalnath जी ने भरोसा करके मुझे दोबारा चुनावी मैदान में उतारा है। वो बिक कर गए हैं और मैं अपना राजनीति का प्लेटफॉर्म ढूंढ रहा हूँ। आज मुझे एहसास नहीं, बिल्कुल भरोसा हो चुका है सुमावली की जनता पर कि मुझे अच्छा प्लेटफॉर्म मिल गया है और मैं माननीय Kamalnath जी के कंधे से कंधा हमेशा जब तक सांस रहेगी और जब तक राजनीति करूंगा तब मैं माननीय Kamalnath जी के साथ रहूंगा, ये मैं आपको भरोसा दिला रहा हूँ।
आप कह रहे हैं कि आप बहुत संघर्ष कर रहे हैं और कितने सारे चुनाव लड़ चुके हैं, अलग अलग प्लेटफॉर्म से चुनाव लड़े हैं आपने, लेकिन बहुत नज़दीक जाकर आप हार जाते हैं। उसका कुछ आपने समझा है कि ऐसा क्यों हो रहा है?
मैंने समझ लिया, यहाँ की राजनीति, सुमावली विधानसभा की राजनीति ऐसी थी कि दो ही परिवार चुनाव लड़ते थे और दोनों परिवारों में ऐसा असमंजस था, वो उन्होंने बिठा रखा था कि भाई एक बार तू, एक बार तू। इस बार एक परिवार चुनाव लड़ नहीं रहा है और मुझे पूरा उस परिवार का समर्थन मिल रहा है, उनके समाज का समर्थन मिल रहा है। इसलिए इस निश्चित हो चुका है कि सुमावली के जो प्रत्याशी हैं बीजेपी के, वो कई हज़ारों वोटों से हार रहे हैं। वो रेत माफिया, सबसे बड़ा रेत माफिया, भू माफिया वो है, इसलिए आरोप नहीं है। जो सच्चाई, जनता तो सच्चाई कह रही है, कांग्रेस सच्चाई कह रही है। आज मैं ये बिल्कुल समझ चुका हूँ, जैसे ही वो महाभारत जैसा युद्ध था, एक तरफ 5 पांडव थे, एक तरफ कौरवों की हजारों की संख्या थी, तो आज जनता पांडवों के साथ है, कौरवों के साथ नहीं।
मतलब आप लोग पांडव हैं,
जनता पांडवों के साथ है। मैं पांडव नहीं हूँ, लेकिन जैसे पांडव सच्चाई की, आज जनता सच्चाई की तरफ है, धर्म के साथ है, अधर्म के साथ नहीं।
वो तो आप पर आरोप लगा रहे हैं कि 420 धोखाधड़ी और इस तरीके के एलिगेशंस वो लगा रहे हैं आप पर।
अब सामने वाला प्रतिद्वंदी होता है वो लगाता है, कहीं प्रूफ करके दिखाएं वो, कहीं कोई किसी आदमी को, मेरे को वो उन पर वो तो होगा, प्रूफ होंगे भाई, प्रूफ जनता को दें कि मैं 420 हूँ या मैं धोखाधड़ी है मैंने किसके साथ की है। हाँ, उनका ज़रूर रिकॉर्ड रहा है, पहले चोरी का रिकॉर्ड रहा है, सबसे ज़्यादा चोरी करते थे वो, फिर गुंडागर्दी पे उतरे आए, आज भूमाफिया भी है, रेत माफिया भी है, उनका रिकॉर्ड मैं नहीं कह रहा इस बात को, जनता जानती है, सुमावली जनता, पूरे मुरैना जिले की जनता जानती है,
अच्छा, आपने कहा कि एक समाज जो इस बार चुनाव नहीं लड़ रहा है वो आपका साथ दे रहा है, लेकिन उन्होंने बीजेपी में आने के बाद उस समाज की सबसे ज़्यादा मदद की।
बिल्कुल समर्थन मिला
और जैसे सुमावली में मैंने सुना कि खेंचू लगा दो और हथियार का लाइसेंस, ये दो चीज़ों पर काम करता है, तो वो वहाँ पर ज़्यादा फोकस किया है उन्होंने।
इन्होंने, उनका रिकॉर्ड है। मैं यहाँ चौथी बार चुनाव लड़ रहा हूँ, कभी चेक दे देंगे, 2 लाख 2000 का 5000 का चेक बांट देंगे और चेक की तारीख ऐसी होगी जो रिजल्ट के दूसरे दिन की होगी। अगर जीत गए तो वो चेक क्लियर होंगे, नहीं तो चेक सब बाउंस होंगे उनके। ये ऐसी हेड पंप है, 15,000 रुपये का खर्चा किया है उन्होंने, गड्ढा करवा दिया है और पाइप डाल दिए और सबसे कह दिया कि बांध लो, मतलब वो बांध दिए है टाट से। अगर मैं जीतूंगा तो उसमें हेडपम्प मशीन लगेगी, नहीं तो नहीं लगेगी। ये उनका जनता अच्छी तरह से जानती है, उनको समझ चुकी है। कोई और हेडपम्प उन्होंने कहाँ लगाए हैं? अपने समाज में लगाए हैं, अन्य समाज में तो इक्का दुक्का कहीं लग गया। लेकिन मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ कि ये हेडपम्प ही उनको लेके डूबेंगे और 3 तारीख को जनता उनको जवाब देगी और 10 तारीख को कई हज़ारों से चुनाव हारेंगे। वो मैं आपको
मतलब आपका संघर्ष जो चल रहा है विधायक के लिए वो इस बार ख़त्म होगा ऐसा आपको मान?
ख़त्म होगा, बिल्कुल निश्चित ख़त्म होगा। क्यों होगा? मेरा वाल्मीकि से लेके ब्राह्मण समाज तक का समाज पूरा मेरे साथ है और मैंने चौथी बार चुनाव लड़ रहा हूँ। मुझे जनता की भावना का मालूम है। आज जनता की भावना है और प्यार लाड़ प्यार है वो मेरे साथ है, 90 से 95%।
तो ये थे अजब सिंह कुशवाहा साहब और उनका साफ कहना है कि जो संघर्ष कर रहे हैं वो चौथी बार चुनाव लड़ रहे हैं, बीएसपी से भी चुनाव लड़ चुके हैं, बीजेपी से भी, और अब कांग्रेस के टिकट पर चुनावी मैदान में है और उन्हें लगता है कि इस उपचुनाव में उनका जो संघर्ष है वो शायद खत्म होने वाला है। इस वक्त मेरे साथ है मध्य प्रदेश सरकार में कैबिनेट मंत्री और सुमावली से बीजेपी के प्रत्याशी ऐदल सिंह कंसाना साहब। कंसाना साहब, प्रचार अब जोर पकड़ चुका है। बीजेपी में आने के बाद जो आपने यहाँ लोगों से वायदे किए थे कांग्रेस में रहते हुए नहीं पूरे हुए, तो क्या वो पूरे हुए हैं?
नहीं, पूरा कहाँ से हो गए, अभी मुझे आए 3 महीने हुए हैं पूरा, तो अब इससे के इलेक्शन के बाद करूँगा।
कांग्रेस
3 महीने में प्रयास किया था, पीने के <coughs> पानी के लिए मैंने कुछ हेडपम्प लगवा पाए हैं, ज़्यादा बड़े काम तो हम नहीं कर पाए। इन 3 महीने के अंदर मैंने करीब 100 करोड़ के करीब लगभग, चाहे वो रोड हो, चाहे सीसी खरंजा हो, चाहे नाली हो, चाहे पीने के पानी के लिए हेडपम्प हो, इसकी मैंने व्यवस्था की है।
अभी आपने लोगों से कहा कि एक एक वोट कीमती होता है, तो काफ़ी चुनौती है या फिर आप?
कोई सुनना कोई चुनौती नहीं, लेकिन ये कहना बहुत ज़रूरी है, वोटर को जागरूक करना बहुत ज़रूरी है। वोटर हमारा एक एक वोट है हमारे पास, कोई कमी तो है नहीं। वोट डालने के लिए जाना चाहिए। जब हमारा पूरा वोट वोट डालेगा तो हमें काफ़ी बढ़ोतरी मिलेगी, काफ़ी अच्छे मार्जिन से हम चुनाव जीतेंगे।
कांग्रेस ने पूरी घेराबंदी करने की कोशिश की है, लगातार आरोप लगा रहे हैं, एलिगेशंस लगा रहे हैं, अजय सिंह कुछ कुछ बयान दे रहे हैं, इसे लेकर क्या कहेंगे?
देखिए, अजय सिंह जी की मुझे सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है। अजय सिंह क्या आरोप लगा रहे हैं, क्या नहीं लगा रहे, मुझे ये जनता जो सर्टिफिकेट देगी उस सर्टिफिकेट को मैं मानूंगा। अजय सिंह झूठ बोल रही है, बेबुनियाद बात कर रही है, उस बात में कोई दम नहीं है। अगर अजय सिंह को बयान उनको मेरे से बहस करनी है, चुनाव के बाद आ जाए, हमने सामने बहस करें, इस प्रकार की कोई बात ही नहीं आई।
अच्छा, आपके सामने जो कांग्रेस से अब चुनाव लड़ रहे हैं, आप दोनों 3 बार चुनाव लड़ चुके हैं अलग अलग पार्टियों से, तो वो क्या कुछ चुनौती है या फिर?
ये कोई चुनौती नहीं, उसकी काय की चुनौती है? तो 420 का मूल्य में 12 केस 420 के हैं। जो आदमी 420 कर चुका हो वो जनता पर क्या मुँह लेकर वोट मांगने जाएगा? 420 है वो तो फ्रॉड है। हजारों लोगों के पैसे खा चुका है। जिस गांव में जाता है लोग मिल जाते हैं, लाओ पैसे तब वोट देंगे, लाओ पैसे तब वोट देंगे। वो तो गांव में उसका घुसना बड़ा मुश्किल हो गया, वो तो उसके सामाजिक मामला है इसलिए चला जाता। उसने अपने ही समाज के लोगों के पैसे खाए हैं, और के तो किसी के नहीं खा सकता, इतनी वो नहीं है।
अच्छा, और जो आपके साथ के लोग जो बीजेपी में शामिल हुए, बीजेपी के लोग, सब लोग समन्वय से बिल्कुल पूरे,
नहीं नहीं, हमारे यहाँ कोई दिक्कत नहीं, ये सब ठीक हो रहा है और सब लोग एक साथ काम कर रहे हैं। देखिए, ये बीजेपी है, भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस में अंतर है। ये कैडर बेस्ड पार्टी है और ये पार्टी ठीक है, लड़ांगे झड़ेंगे झगड़ेंगे नाराज होंगे, लेकिन आखिर पे वोट का पार्टी में ही देती है। 6 चुनाव लड़ चुका मैं, 7वां चुनाव है तो कोई नई बात तो है नहीं। मेरे लिए ये चुनाव लड़ना बहुत जरा सी बात है, क्योंकि मेरी तो आदत में है, सुबह से शाम तक हज़ारों लोगों से मैं नहीं मिल लूँ मुझे चैन नहीं पड़ता। रात में 2 बजे सोता हूँ, सुबह में 7 बजे तैयार हो जाता हूँ। मेरी ये वर्किंग में है, तो मुझे कोई चुनौती नहीं है और जनता मेरे साथ है, इसलिए काहे की चुनौती है।
तो इस बार पूरी उम्मीद है जीतने।
जीतने की उम्मीद नहीं है, मैं जीता हूँ और जीतूंगा। मुझे भरोसा है सुमावली क्षेत्र की जनता पर और अच्छे मार्जिन से जीतूंगा।
बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो ये थे मंत्री ऐदल सिंह कंसाना और उनका कहना है कि जनता उनके साथ में है, जनता का भरोसा वो कायम रखेंगे और चुनाव जीतने की उन्हें पूरी उम्मीद है।
तो सुमावली विधानसभा सीट पर तय होगा कि यहाँ के जो जातिगत आधार पर मतदाता हैं वो किस तरह से वोटिंग करते हैं, क्योंकि इस सीट पर लगातार जातिगत आधार पर ही वोटिंग होती आई है। गुर्जर समाज से ऐदल सिंह कंसाना है, अजब सिंह कुशवाहा कुशवाहा समाज से हैं, तो इन दोनों के बीच में मुकाबला है। साथ ही बहुजन समाज पार्टी ने एक ब्राह्मण प्रत्याशी को मैदान में उतारा है, तो कहीं ना कहीं वोट काटने की स्थिति भी यहाँ पर बनेगी। लेकिन इस सीट पर दोनों चेहरे पिछली बार भी चुनाव लड़े थे और पार्टियां बदली हुई है, तो क्या पुराना चेहरा फिर से दोहराया जाएगा या फिर जनता इस बार एक नए चेहरे को मौका देगी, ये ज़रूर देखना होगा। अगली बार किसी और विधानसभा सीट के बारे में आपको बताएंगे, तब तक दीजिए इजाज़त, नमस्कार।